Hello my friends, कसा काय। आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको जो ट्रिक देने जा रहा हूं वो chemical kinetics में first order से रिलेटेड है और इस ट्रिक से आप first order पे आने वाले परसेंटेज कंप्लीशन या कितना फ्रैक्शन कंप्लीट हुआ है इस टाइप के प्रॉब्लम को बहुत ईजिली और विदाउट कैलकुलेशन कर लेंगे। तो ट्रिक में जाने से पहले हम लोग बात करते हैं कि zero order और first order में क्या डिफरेंस है। तो ध्यान से देखो, बहुत अच्छे से मैंने लिस्ट आउट किया है कि zero order की रिएक्शन में rate क्या लिखेंगे, के कंसंट्रेशन ए की पावर जीरो। क्यों? क्योंकि zero order reaction है तो कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता है, तो rate rate कांस्टेंट के बराबर हो जाएगा, जिसको हम डिफरेंशियल फॉर्म में लिख सकते हैं minus change in concentration of A by change in time. तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि rate कांस्टेंट की यूनिट वही हो जाएगी जो rate की यूनिट होगी, that is molarity second inverse. तो एक ये पॉइंट हो गया। जबकि इसमें rate rate कांस्टेंट और कंसंट्रेशन ए की पावर वन होगा, क्यों? क्योंकि first order है, राइट। तो और इसको डिफरेंशियल फॉर्म में again minus d A by d t लिख सकते हैं। तो यहाँ जो rate कांस्टेंट की यूनिट है वो सिर्फ और सिर्फ सेकेंड इनवर्स होगा। तो यहाँ से हम order पहचान सकते हैं। तो पॉइंट नंबर वन में दोनों में देख सकते हो डिफरेंस है, वहाँ कंसंट्रेशन है ही नहीं, सीधे rate कांस्टेंट है, यहाँ कंसंट्रेशन की पावर वन है। जब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो concentration at time t will be equal to concentration at time t equal to zero minus K T, that is C T is equal to C naught minus K T. और यहाँ पे जो ध्यान देना है, सी टी जो है वो कंसंट्रेशन लेफ्ट कितना बचा है वो पुट करना है, कितना रिएक्ट हुआ है वो नहीं पुट करना है। वही चीज़ अगर first order में बात करें तो ध्यान से देखो क्या चेंजेज हुआ है। सी टी के आगे एल एन लग गया नेचुरल लॉग, सी not के आगे भी आपका एल एन लग गया नेचुरल लॉग, और के टी वैसा ही का वैसा है। तो सिर्फ आपको अगर zero order का मालूम है C T is equal to C naught minus K T, तो first order का भी मालूम है, सिर्फ सी टी और दोनों कंसंट्रेशन वाले टर्म में नेचुरल लॉग लगा देना है। एल एन यहाँ पे क्या है, natural log with base e है। तो ये एक डिफरेंस है, ध्यान से देखो पॉइंट नंबर टू में। पॉइंट नंबर थ्री की हाफ लाइफ टाइम इसका क्या हो जाएगा, C naught by two K, right, जो कि देख सकते हो half life time initial concentration के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जिसको मैं y assume कर रहा हूँ, C naught by two K को y assume कर रहा हूँ। और इस रिएक्शन को, zero order की रिएक्शन को कंप्लीट होने में two times of T half लगता है। वहीं पे first order में क्या डिफरेंस है, half life time L N two by K, L N two की value fix point six nine three by K. तो यहाँ पे first order में half life time initial concentration पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है, और इस वैल्यू को मैं मान रहा हूँ जेड।
इसका यूज क्या हो फोर्थ पॉइंट में कि यहाँ पे सी नॉट से C naught by two concentration half होने में अगर टाइम y लगता है that is half life time, तो फिर सी not by two का हाफ होने में that is C naught by two से सी not by four होने में जो प्रीवियस हाफ लाइफ टाइम था उसका हाफ लगेगा। क्यों? क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो हर बार कंसंट्रेशन के हाफ होने में हाफ लाइफ टाइम भी हाफ हो जाएंगे। जैसे for example C naught by four से सी not by eight होने में, तो अगेन ये हाफ हुआ, तो हाफ लाइफ टाइम पहले कितना था वाई बाई टू, तो उसका हाफ तो वाई बाई फोर। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हर बार कंसंट्रेशन अगर हाफ करोगे तो हाफ लाइफ टाइम भी हाफ हो जाएगा प्रीवियस का, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बट यहाँ पे हर बार अगर आपने कंसंट्रेशन हाफ किया तो हाफ लाइफ टाइम फिक्स ही है, हर बार सेम टाइम लगेगा। ध्यान से देखो जेड, क्यों? क्योंकि इनिशियल कंसंट्रेशन पे ये डिपेंड नहीं कर रहा है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोनों में डिफरेंस का। ग्राफ में भी डिफरेंस है, ध्यान से देखो। अगर मैं half life time versus initial concentration graph draw करूं तो ये एक स्ट्रेट लाइन आएगा हैविंग स्लोप वन बाई टू के। कहाँ से? यहाँ से टी हाफ और इनिशियल कंसंट्रेशन डायरेक्टली रिलेटेड है तो स्लोप क्या हो जाएगा वन बाई टू के। जबकि यहाँ पे T half versus initial concentration एक कांस्टेंट लाइन आएगी, क्यों? क्योंकि इनिशियल कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं कर रहा है। वैसे ही rate वर्सेज कंसंट्रेशन ए का एक कांस्टेंट लाइन आएगा, right, parallel to x axis, but यहाँ पे rate वर्सेज कंसंट्रेशन ए एक स्ट्रेट लाइन आएगी हैविंग स्लोप कांस्टेंट के के बराबर हो जाएगा। कैसे? R is equal to K into A, तो ये स्लोप हो जाएगा आपका। Similarly concentration at time t versus time graph अगर ड्रॉ करेंगे कहाँ से, तो यहाँ से देखो C T is equal to C naught minus K T से, तो ये आपने वाई एक्सिस पे लिया और टाइम को एक्स एक्सिस पे, तो ये y is equal to C minus M x, तो ये जो हो जाएगा आपका यहाँ से यहाँ तक इंटरसेप्ट, ये सी नॉट हो जाएगा। वहीं पे L N C T versus L N C T versus T graph अगर ड्रॉ करोगे तो एग्जैक्टली वैसा ही ग्राफ रहेगा, स्लोप की वैल्यू भी के ही रहेगी, बट ध्यान क्या देना दोनों में डिफरेंस क्या कि यहाँ पे कंसंट्रेशन सिर्फ ले रहे हैं, यहाँ पे वाई एक्सिस पे नेचुरल लॉग कंसंट्रेशन ले रहे हैं, तो natural log concentration versus time अगर स्ट्रेट लाइन है विथ नेगेटिव स्लोप तो first order है, और अगर सिर्फ कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम है और स्ट्रेट लाइन आ रहा है विथ नेगेटिव स्लोप तो ये zero order है। तो अब ध्यान से देखें ये सब डिफरेंस है zero order और first order में, जो मैंने आपको क्लियरली यहाँ पे समझाने की कोशिश की है। नाउ अब हम बात करते हैं tricks की, जिसके लिए rafi sir जाने जाते हैं। तो ध्यान से देखो कि we know L N C T is equal to L N C naught minus K T, first order में ये होता है, राइट। तो इसको मैंने रीअरेंज करके लिखा, टी is equal to क्या हो जाएगा one by K L N of C naught by C T, जहाँ पे सी नॉट आपको मालूम है इनिशियल कंसंट्रेशन है, C T concentration left, again I am telling concentration left at time t, जो बचा हुआ है वो पुट करना है, कितना रिएक्ट हुआ है वो नहीं पुट करना है, तो ये ध्यान रखना है। Again we know T half is equal to L N two by K, तो अगेन इसको रीअरेंज कर रहा हूँ तो के is equal to क्या हो जाएगा L N two by T half, इसको मैं आगे यूज करने वाला हूँ। तो ध्यान से देखो ट्रिक क्या है, ट्रिक ये है कि अब इसको मैं उस वाले प्रॉब्लम में लगाऊंगा जहां पे हमसे पूछा जाए कि परसेंटेज x complete होने में कितना टाइम लगेगा। ध्यान दे, परसेंटेज x complete होने में कितना टाइम लगेगा, ऐसे प्रॉब्लम, या इतना फ्रैक्शन के कंप्लीट होने में like two third, one third, three fourth fraction, ध्यान दे फ्रैक्शन वन से लेस वैल्यू होगी वो, तो फ्रैक्शन के कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा, इस टाइप के कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप सिंपल मेरे इस ट्रिक से कर सकते हैं। कैसे, अगर x percent complete हुआ है तो लेफ्ट कितना होगा, हंड्रेड माइनस एक्स, क्योंकि हम परसेंटेज में बात करें, that means मेरा इनिशियल कंसंट्रेशन क्या हो गया हंड्रेड, सी not hundred हो गया आपका। तो टी एक्स परसेंट कंप्लीशन, ध्यान दे एक्स परसेंट कंप्लीट होने में टाइम कितना लगेगा, one upon K L N of C naught की जगह hundred, C T hundred minus X left put करना है। अब इसको मैं अगर के को रिप्लेस कर दूं L N two by T half से, तो हमारा एक्स परसेंटेज कंप्लीशन जो है वो हाफ लाइफ टाइम के टर्म में आ चुका है। टी हाफ ऊपर रहेगा divided by L N two into L N of hundred upon hundred minus X. Very very important ये ट्रिक है आपके लिए। आपको कभी भी एक्स परसेंट कंप्लीट होने में कितना टाइम्स ऑफ टी हाफ लगेगा आप इससे निकाल सकते हो। जैसे यहाँ पे मान लो कि दस परसेंट कंप्लीट होने का निकालना है, x could be one से लेकर के हंड्रेड में कुछ भी हो सकता है। अगर मान लो दस परसेंट तो x की जगह यहाँ दस पुट करो, टी टेन परसेंट, यहाँ पे x की जगह टेन पुट करो, सॉल्व कर लो, आपका इतना टाइम्स ऑफ टी हाफ हो जाएगा। सिमिलरली फ्रैक्शन कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा, टी एफ मतलब फ्रैक्शन कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा, तो अगेन हाफ लाइफ टाइम के टर्म में T half by L N two, right, L N of one upon one minus F. That means जैसे मुझे टी थ्री बाई फोर निकालना है, सपोज करो थ्री फोर्थ फ्रैक्शन कंप्लीट होने कितना टाइम लगेगा, ध्यान दे कंप्लीट की बात कर रहा हूँ, ये सब कंप्लीशन टाइम है, राइट। तो टी थ्री बाई फोर की जगह क्या लिख दोगे, T half by L N two L N of one upon one minus F की जगह, यहाँ पे एफ की जगह आपने थ्री बाई फोर पुट किया, यहाँ भी थ्री बाई फोर पुट कर दो। तो अब ध्यान से देखो ये क्या आ जाएगा, four minus three one by four, four ऊपर चला गया, तो उसको लिख सकते हैं L N four, L N four को एल एन टू की पावर टू, टू बाहर आ जाएगा, L N two L N two cancel, तो ये two times of T half, जो आप ऑलरेडी जानते हो कि थ्री फोर्थ, that means यही क्या हो गया सेवेंटी फाइव परसेंट भी हो गया, सेवेंटी फाइव परसेंट कंप्लीट होने में two times of T half लगता है। तो आप ध्यान से देख सकते हो कि इस फॉर्मूले से आप फ्रैक्शन कंप्लीट वाले किसी प्रॉब्लम को इजीली कर लोगे एंड परसेंटेज एक्स कंप्लीट वाले को इजीली कर लोगे। तो अब हम बात करते हैं एप्लीकेशन की। क्वेश्चन नंबर वन कि आपको गिवन था first order की रिएक्शन है, सिक्सटी परसेंट कंप्लीट होने में फाइव फोर्टी सेकंड लगता है, तो नाइन्टी परसेंट कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा। तो देखो कैसे करेंगे, सिंपल।
तो टी सिक्सटी परसेंट अगर मैं लिखूं तो क्या लिखूंगा बताओ, one by K L N of hundred upon hundred minus x, मतलब हंड्रेड माइनस सिक्सटी, राइट। तो ये क्या हो जाएगा, one by K L N of hundred by forty, that means ten by four. अब आपको टी नाइन्टी परसेंट निकालना है, टी नाइन्टी परसेंट अगेन कितना होगा, one by K L N of hundred upon hundred minus ninety, right. This is equal to one by K L N of hundred, और हंड्रेड में से नाइन्टी जाएगा तो टेन, तो ये कैंसिल हो जाएंगे। तो इसीलिए टी नाइन्टी परसेंट क्या हो गया आपका, one by K L N ten, और के यहाँ से पुट कर सकते हो आप, राइट, क्योंकि rate कांस्टेंट सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। तो के is equal to क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, के is equal to हो जाएगा L N ten by four, तो one upon L N ten by four divided by five forty, जो ऊपर चला जाएगा तो into five forty into L N ten. Natural log दोनों साइड है तो लॉग विथ बेस टेन में कन्वर्ट करेंगे तो कन्वर्जन फैक्टर कैंसिल हो जाएगा। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, ध्यान से देखो, फाइव फोर्टी लॉग टेन हो गया one divided by log ten minus log four, तो log ten one log four होता है पॉइंट सिक्स, तो ये कितना हो गया five forty by point four, that is one three five zero आपका आंसर आ चुका है। तो बहुत ईजी है उस फॉर्मूले से, उस ट्रिक से, ध्यान से देखिए। क्वेश्चन नंबर टू में आपसे पूछा जा रहा है कि टी हाफ अगर टू हंड्रेड सेकेंड है, first order की रिएक्शन है, तो अस्सी परसेंट कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा। वेरी सिंपल, कैसे करेंगे, we know कि टी हाफ अगर टू हंड्रेड सेकेंड है तो पचहत्तर परसेंट कंप्लीट होने में two times of T half लगेगा, that is two into two hundred, that is four hundred second. और ये जो हमारा है ये पचहत्तर से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो हमारा आंसर चार सौ से थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए, that is option C. ये क्यों नहीं हुआ, क्योंकि ये क्लोज टू सिक्स हंड्रेड है जो कि three times of T half के आसपास में है, इसलिए हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी विदाउट कैलकुलेशन। और अगर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, तो we know कि T eighty percent is equal to T half that is two hundred by L N two into L N of hundred upon hundred minus x eighty put कर दो यहाँ पे, तो ये आ जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, two hundred by L N two L N of hundred by twenty, तो ये कितना हो गया, ध्यान से देखो एल एन फाइव, तो ये कितना हो जाएगा टू हंड्रेड, लॉग फाइव होता है पॉइंट सेवन, लॉग टू होता है पॉइंट थ्री, तो आप इसको कैंसिल कर दो तो आप देख सकते हो ये फोर्टीन हंड्रेड बाई थ्री हो गया, that is equal to three four the twelve, right, twenty three six the और सेवन, तो फोर सिक्सटी सेवन सेकेंड। तो दोनों तरीके आपके पास, किसी भी तरीके से आप कर सकते हो।
क्वेश्चन नंबर थ्री कि rate कांस्टेंट के की वैल्यू आपको गिवन थी five point five into ten की पावर माइनस फोर्टीन सेकेंड इनवर्स। तो इससे सिर्फ हमें क्या पता लग गया कि rate कांस्टेंट की यूनिट सेकेंड इनवर्स है, इसलिए ये first order होगा। कभी वो बोल करके नहीं देगा तो rate कांस्टेंट के यूनिट्स आपको पता करना है कि वो कौन सा order है। तो ये first order reaction हो गई। सिक्सटी सेवन परसेंट कंप्लीट होने में हाफ लाइफ टाइम का एक्स इंटू टेन की पावर माइनस वन लगता है, तो एक्स क्या होगा? तो ध्यान से देखो कैसे करेंगे, वेरी सिंपल। हमें कितना निकालना है, टी सिक्सटी सेवन परसेंट। तो आपको क्या बताया था कि T half by L N two L N of hundred upon hundred minus ये एक्स परसेंट, तो सिक्सटी सेवन। तो क्या हो गया, ध्यान से देखो, T half by L N two L N of hundred upon hundred minus sixty seven कितना हो गया थर्टी थ्री, जो कि कट करने के बाद T half by L N two L N three हो जाएगा, राइट। दोनों नेचुरल लॉग है, लॉग विथ बेस टेन में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये टी हाफ लॉग थ्री होता है पॉइंट फोर सेवन और लॉग टू होता है पॉइंट थ्री जीरो। तो आप इसको पुट कर दो तो ये आ जाएगा आपका one point five six into T half. लेकिन हमें टेन की पावर माइनस वन बनाना है, तो इसको टेन से मल्टीप्लाई टेन से डिवाइड, तो कितना हो गया ये fifteen point six into ten की power minus one into T half. तो हमारा आंसर नियरेस्ट इंटीजर में कितना हो जाएगा सिक्सटीन। तो ध्यान से देखो कितना सिंपल है। और कुछ बच्चे तो ये rate कांस्टेंट की वैल्यू देख करके डर जाते हैं, इसका कोई यूज ही नहीं किया मैंने, सिर्फ इतना यूज किया कि इससे पता लगा first order है। क्वेश्चन नंबर फोर में A gives you to B, first order की रिएक्शन है, one mole of A give point two mole of B after hundred minute, तो हाफ लाइफ टाइम क्या होगा? तो ध्यान से देखो कैसे करते हैं ऐसे प्रॉब्लम को। A gives you to B, one mole of A था आपका, राइट, तो ये जीरो होगा। अगर एक मोल में से एक्स मोल रिएक्ट हुआ तो ये टू एक्स बनेगा। आफ्टर हंड्रेड मिनट बी के मोल्स कितने हैं point two, that means two x कितना हो गया पॉइंट टू, तो एक्स कितना आ गया पॉइंट वन। तो यहाँ पे ध्यान से देखो ए का कितना बचा होगा, लेफ्ट कंसंट्रेशन कितना हो जाएगा one minus x, one minus x is point one, तो that is point nine left है आपका। That means react कितना हो गया या कंप्लीट कितना हुआ, रिएक्ट या कंप्लीट कितना हुआ बताओ, that is ten percent. तो we know T x percent that is ten percent is equal to T half by L N two into L N of hundred upon hundred minus x. तो टी टेन परसेंट आपको मालूम है, क्यों? क्योंकि टेन परसेंट कंप्लीट होने में कितना टाइम लगा है हंड्रेड मिनट। तो यहाँ पे पुट कर दो hundred is equal to T half L N two L N of hundred और हंड्रेड माइनस एक्स कितना टेन परसेंट, तो ये हो गया नाइन्टी। तो आप यहाँ से देख लो क्या हो जाएगा आपका T half is equal to hundred into L N two by यहाँ पे क्या हो जाएगा L N ten by nine.
अब यहाँ पे एल एन टू और एल एन थ्री की वैल्यू गिवन है, राइट। तो आप इजीली यहाँ पे पुट कर दो तो you will get six five five, ये आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में first order की रिएक्शन है, थर्टी टू परसेंट लेफ्ट है, ध्यान दें thirty two percent left after five seventy second, तो के की वैल्यू बताना है, rate constant value x into ten की पावर माइनस थ्री में। तो ध्यान से देखो कैसे करेंगे, ध्यान दें ये लेफ्ट है तो कंप्लीट कितना हो गया है सिक्सटी एट परसेंट, जिसको मैं अप्रॉक्सीमेटली सेवेंटी ले सकता हूँ, राइट। तो T seventy percent is equal to क्या था, one by K L N of hundred upon hundred minus seventy, right. तो टी सेवेंटी परसेंट आपको गिवन है कितना, five seventy is equal to one by K L N of hundred upon thirty, जो कि अप्रॉक्स में मैं थ्री टाइम्स ले रहा हूँ, ध्यान दे अप्रॉक्स कैलकुलेशन कर रहा हूँ मैं। तो के is equal to क्या हो जाएगा, one by five seventy into यहाँ पे हो जाएगा L N three, right. Approx में कैंसिल कर रहा हूँ मैं, एल एन थ्री की वैल्यू आप पुट कर सकते हो, तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो two point three log three होता है पॉइंट फोर सेवन, जिसको अप्रॉक्स में पॉइंट फोर एट ले रहा हूँ, डिवाइडेड बाई फाइव सेवेंटी। हमें कैसे आंसर करना है, टेन की पावर माइनस थ्री में, तो ध्यान से देखो कितना हो जाएगा टू पॉइंट थ्री, इसका हटाएंगे तो हंड्रेड नीचे आ जाएगा, into forty eight divided by fifty seven into ten की पावर माइनस थ्री। तो इसको आप सॉल्व कर लो, ये अप्रॉक्स आ जाएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, तो your answer will be two. Question number six में सेवेंटी फाइव परसेंट कंप्लीट होने में नाइन्टी मिनट लगता है, first order की रिएक्शन है तो सिक्सटी परसेंट कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा। तो you know जो टी सेवेंटी फाइव परसेंट होता है वो two times of T half होता है, राइट। तो टू टाइम्स ऑफ और T half is equal to कितना हो जाएगा नाइन्टी, इसलिए टी हाफ आपका कितना आ गया फोर्टी फाइव। अब हमें कितना निकालना है टी सिक्सटी परसेंट, तो टी सिक्सटी परसेंट का फॉर्मूला क्या था, T half by L N two into L N of hundred upon hundred minus x is sixty. तो इसको पुट करो तो T half is forty five by L N two, यहाँ पे कितना हो जाएगा L N hundred by forty, that is L N ten by four. तो इसको कैलकुलेट कर लो तो आपको आ जाएगा forty five into point four by point three, that is sixty minute. तो वेरी सिंपल, आप ध्यान से देखो ऐसे क्वेश्चन को आप बहुत ईजिली कर लोगे। सिमिलरली एक क्वेश्चन था कि टी हाफ टेन डेज है, वन बाई फोर कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा। तो टी हाफ अगर टेन है वन बाई फोर, तो, तो आपको क्या फार्मूला बताया था कि टी एफ फ्रैक्शन कंप्लीट होने में T half by L N two into L N of one upon one minus F. यहाँ पे एफ कितना पुट करना आपको, कितना कंप्लीट होना है वन बाई फोर, तो हमें निकालना है टी वन बाई फोर, तो क्या हो जाएगा T half by L N two L N of one upon one minus one by four. तो ये कितना हो गया टी हाफ आपको गिवन है ten by L N two, और इधर कितना हो जाएगा four minus one three by four, तो L N four by three.
जिसको आप सॉल्व कर लेंगे तो ये अप्रॉक्सीमेटली फोर पॉइंट वन के आसपास आएगा, that is option C. Question number eight कि L N P by P naught versus time graph एक स्ट्रेट लाइन है जिसका स्लोप माइनस में three point four six five into ten की पावर फोर है, तो हाफ लाइफ टाइम बताना है, x into ten की पावर माइनस फाइव है तो x क्या होगा। तो ध्यान से देखो, अगर natural log P by P naught और टाइम ग्राफ अगर स्ट्रेट लाइन है तो इसका मतलब ये क्या बताना चाह रहा है, first order की रिएक्शन है, राइट, जो आपको बता रखा हूँ अभी ट्रिक में। तो अगर ये first order है तो जो स्लोप होगा वही क्या हो जाएगा, rate कांस्टेंट। तो डायरेक्ट आपको क्या दे दिया है, three point four six five into ten की पावर फोर, तो इसलिए टी हाफ हमें निकालना था। टी हाफ क्या होता है, L N two by K, L N two point six nine three by K put कर दो, three point four six into ten की पावर माइनस फोर हो जाएगा। टेन की पावर माइनस फाइव में बताना है तो एक टेन से मल्टीप्लाई डिवाइड कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा six point nine three by three point four six into ten की पावर माइनस फाइव, तो ये टू इंटू टेन की पावर माइनस फाइव हो जाएगा। तो x की वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, two. Next question number nine में टी हाफ गिवन है six point nine three minute, T ninety nine percent आपको निकालना है, first order की रिएक्शन है। तो we know T ninety nine percent is equal to T half by L N two into L N of hundred upon hundred minus x that is ninety nine. देखो उस फॉर्मूले से कितना ईजिली हो जा रहा है आपका। टी हाफ आपको गिवन है six point nine three by natural log two और ये हो जाएगा एल एन हंड्रेड, जिसको आप कैसे लिख सकते हैं, six point nine three L N two, इसको लिख सकते हैं एल एन ऑफ टेन की पावर टू, तो टू बाहर आ जाएगा, तो six point nine three by L N two into two L N ten. दोनों नेचुरल लॉग है, कन्वर्ट करेंगे लॉग विथ बेस टेन में तो कन्वर्जन फैक्टर कैंसिल हो जाएगा, लॉग टेन वन होता है, लॉग टू पॉइंट थ्री होता है, तो इसको लिख सकते हैं six point nine three into two by point three. तो आप ध्यान से देख सकते हो इस पॉइंट का टेन ऊपर चला जाएगा तो सिक्सटी नाइन पॉइंट थ्री हो जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा sixty nine point three into two by three that is approximately forty six, so option C. तो आप देख सकते हो कि ज़्यादा आपको कुछ एफर्ट डालने की ज़रूरत नहीं है अगर मेरा वो ट्रिक आपको मालूम है तो। जाते जाते ज्ञान की बात, और that is very important कि कहीं पे अगर ए गिव्स you product और ए का कुछ कॉफिशिएंट गिवन हो, जैसे यहाँ पे हमने इन जनरल एम लिया है, तो rate is equal to K into concentration A की पावर वन लिखेंगे। डिफरेंशियल फॉर्म में कैसे लिखोगे, माइनस वन बाई एम, जो स्टोइकियोमेट्री होता है वो डिवाइड हो जाता है D A by D T. इसलिए जब आप इसको इंटीग्रेट करेंगे तो L N C T is equal to L N C naught minus M K T आएगा। जबकि अगर यहीं पे कोफिशिएंट वन था, जो जनरली हम निन्यानवे परसेंट क्वेश्चन में लेते हैं, तो L N C T is equal to L N C naught minus K T आता है। तो ध्यान दें यहाँ पे वन था तो के के आगे वन मल्टीप्लाई था, तो वैसे ही रिएक्टेंट में आगे क्या है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो आपको कभी कभी केयरफुली क्वेश्चन को ऑब्जर्व करना है कि ऐसा तो नहीं है कि रिएक्टेंट ए के पहले कुछ स्टोइकियोमेट्री लगाया है तो वो लगाने की वजह से वो आगे मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो इसलिए ध्यान देना। तो यहाँ पे स्लोप सिर्फ के ना होकर के एम के रहेगा अगर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे तो। तो इस पॉइंट का ध्यान रखेंगे कि आगे अगर कोई कोएफिशिएंट होगा तो के के आगे वो मल्टीप्लाई होगा। ज्ञान की बात में पॉइंट नंबर टू कि कभी इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए कि ए गिव्स you B और हाफ लाइफ टाइम ट्वेल्व मिनट है और A gives you C half life time three minute है, that means ए ही दो इंडिपेंडेंट first order की रिएक्शन में अगर जा रहा है तो फिफ्टी परसेंट कंप्लीट होने में ए का कितना टाइम लगेगा। तो you know कि हमें क्लियर है कि फिफ्टी परसेंट कंप्लीट होना है तो थ्री मिनट में ही यहाँ पे फिफ्टी परसेंट हो जाएगा, यहाँ ट्वेल्व मिनट में फिफ्टी परसेंट हो जाएगा। तो हमारा आंसर तो थ्री से कम आने वाला है, क्यों? क्योंकि थ्री मिनट भी दे दिया तो फिफ्टी तो यहीं से हो गया, प्लस इससे भी कुछ हो जाएगा, जबकि हमें फिफ्टी परसेंट ही कंप्लीट करना है, राइट। तो हमारा आंसर थ्री से कम आने वाला है। और कैसे निकालेंगे विदाउट कैलकुलेशन, तो उसके लिए rafi sir का ये ट्रिक ध्यान रखो, T effective equal to T one into T two by T one plus T two से आप निकाल सकते हो, where T one is half life time of first twelve into T two is second, तो third divided by twelve plus three, तो ये कितना हो जाएगा thirty six by fifteen, two point four. अगर नियरेस्ट इंटीजर में पूछे तो आंसर टू हो जाएगा क्योंकि ये पॉइंट फाइव से कम है, और अगर ऑप्शन गिवन होगा तो टू पॉइंट फोर। तो इस टाइप के क्वेश्चन को आप इजीली इस वाले हमारे ट्रिक से आप कर लेंगे। तो I hope ये परसेंटेज एक्स कंप्लीशन या फ्रैक्शन कंप्लीशन वाले जितने भी प्रॉब्लम होंगे आप मेरे सिंपल ट्रिक से कर लेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अब हम बात करेंगे कि टेम्परेचर पे rate कांस्टेंट कैसे डिपेंड करता है एंड अरहेनियस इक्वेशन के बारे में। Thank you.